हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। तो दोस्तों, जैसे कि आपको मैंने बताया था कि मैं पार्ट टू भी आपके लिए डाल दूंगा जल्दी से ही। तो पार्ट टू आपका जो आज रिवीजन स्टार्ट होने वाली है insurance service management के अंदर, वो है रोल ऑफ insurance intermediary के क्वेश्चन से। तो रोल क्या है इंश्योरेंस इंटरमीडियरीज का? तो सबसे पहले इंटरमीडियरीज होते कौन है, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो वैसे तीन इंटरमीडियरीज होते हैं इंश्योरेंस के। अब मीनिंग क्या है इन तीनों का, मतलब ये तीनों है क्या? Are the mediators who carry the insurer and insured together, यानी जिसने इंश्योरेंस करवानी है और जिसने करनी है उन दोनों को इकट्ठे मिलाकर रखना, टुगेदर बना के रखना, उनका किनका काम होता है? इंश्योरेंस इंटरमीडियरीज का। सो इन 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 पर्पस के लिए ही इनको क्या कहा गया है? मीडिएटर्स, यानी बीच वाले बंदे। अब उसके बाद बात करते हैं Insurance Agent, ब्रोकर और री इंश्योरेंस ब्रोकर असल में होते कौन है। An insurance agent sells, negotiate और promote financial product on the behalf of their employer organisation. जो Insurance Agent होता है वो अपना प्रोडक्ट सेल करता है, फाइनेंशियल प्रोडक्ट जो है मतलब उसे प्रमोट करता है एक एम्प्लॉयर के बिहाफ पर। ये ऐसा इंसान यानी एक ऐसा इंडिविजुअल ढूंढता है या इंडिविजुअल क्लाइंट की नीड को ऊपर, नीड को पूरा करता है, यानी ये बिहाफ पे ऊपर काम करता है, और जबकि ये best suited to individual client need for the compensation. ये इंडिविजुअल क्लाइंट को बेस्टली देखता है कि कौन सा सुटेड रहेगा, कौन सा बेस्ट रहेगा, उसे ही जाके सेल करता है। और उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे री इंश्योरेंस। इसका मतलब है sells, negotiate and reinsurance cessions on the behalf of ceding insurance insurer seeking coverage with insurers, reinsurance. मतलब देखो जी, सीधी सी बात है, ब्रोकर ने काम करना है बेचने का, यानी जो भी बाइंग करने का, सेलिंग करने का, लेकिन री इंश्योरेंस मतलब दोबारा से करने वाले ब्रोकर, यानी जो इसने काम किया है उसके ऊपर दोबारा से प्रोसेस करके हुए दोबारा से वही काम करना, लेकिन किस, अब किसी के बिहाफ पर आकर, यानी किसके बिहाफ पर, इंश्योरर के बिहाफ पर आकर। ये भी बिहाफ पर था, ये खुद काम करता है ब्रोकर एज अ ढूंढ कर, और ये एज अ जिस पर्सन को ढूंढा है उसके बिहाफ पर री इंश्योरेंस दोबारा से करे, that is called reinsurance broker. तो इन मीनिंग क्लियर हो गया तीनों का। अब अब उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट आता है इनके बीच में, तीनों के बीच में असल में है होता क्या है। ये एज अ रिप्रेजेंट करता है एक कंपनी को, ये मोर देन वन कंपनी या मल्टीपल कंपनी को, ये भी एक कंपनी को, मोर देन हो गया। अपॉइंटेड बाय इंश्योरेंस कंपनी, इसे इंश्योरेंस कंपनी अपॉइंटेड करती है, ब्रोकर को सिलेक्ट करती है, बायर द्वारा सिलेक्ट किया जाता है इसे। और जो री इंश्योरेंस बोरोर होता है वो दोनों के बीच में काम करता है, यानी बहुत इंश्योर्ड और इंश्योरेंस कंपनी इसे सिलेक्ट करती है। ये recommendation bias toward the company, इन इसकी जो रिकमेंड रिकमेंडेशन मिलती है वो कंपनी के रिकमेंडेशन से बायसनेस होती है, यानी एक तरीके से बायसनेस की जाती है यहाँ पे।
ये जो बायसनेस होती है वो बायर के बिहाफ पर होती है, यानी बायर के फेवर में होती है, और ये दोनों के बेस पे कभी-कभी काम करता है, यानी जो री इंश्योरेंस है, जो री इंश्योरर है वो दोनों के बेस पे काम करना शुरू कर देता है। और इसका मेन मोटिव होता है प्रॉफिट कमाना, इसका कमीशन और इसका कमीशन, ब्रोकर का कमीशन ही होता है, तो इसलिए भी इसका भी कमीशन है। लेकिन इनका एजेंट का काम कौन होता है, दैट इज़ क्या होता है, प्रॉफिट मेकिंग। तो क्लियर हुआ यहाँ तक अब आपको। अब उसके बाद बात करते हैं दोस्तों हम रोल। अब ये इनका रोल क्या है, तो दोस्तों बहुत इजी है। सबसे पहले मोबिलाइजेशन ऑफ सेविंग, सेविंग्स को मोबिलाइज करना, यानी मोबिलाइज मीन्स एक जगह से दूसरी जगह से एक बेस्ट प्रोडक्टिव वे में यूज़ करना। तो अगर आप मोबिलाइजेशन करना चाहते हो तो इन्वेस्टमेंट चाहिए ताकि आप इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर सको, और जो इन्वेस्टमेंट है वो आपको मदद करती है आगे बढ़ने में। तो ये करता कौन है, सारा काम किसका है, दैट इज़ इंश्योरेंस इंटरमीडिएरीज का। तो सबसे पहला रोल आ गया समझ। स्टेबिलिटी इन द इकॉनमी, जब भी काम करना होता है यानी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बना के रखनी होती है तो किसका नाम आता है, इंश्योरेंस इंटरमीडिएट्स का, क्योंकि वो डायरेक्टली एक साथ होते हैं इनके काम करने में, तो स्टेबिलिटी हो गई। उसके बाद रिडक्शन इन ट्रांसैक्शन कॉस्ट। अब आप अगर डायरेक्टली पॉलिसी होल्डर से काम करवा रहे हो, डायरेक्टली उनसे कॉस्ट ले, मतलब जो भी काम करना है पॉलिसी होल्डर के घर जा जाकर उनका काम कर रहे हो, और जो प्रीमियम लेना है वो भी उनसे ले रहे हो, तो जो हमारा पॉलिसी होल्डर है उसका टास्क तो कम हो गया। अब अगर उसका टास्क यानी उसे हमने कह दिया कि आपने कुछ नहीं करना, सारा काम हम प्रीमियम का कर लेंगे, तो प्रीमियम का काम उसका कम हो गया, तो कम हो गया इट मीन्स उसे कहीं पे जाना नहीं पड़ा, तो जाना नहीं पड़ा तो ट्रांसैक्शन कॉस्ट भी कम हो गई। साउंड कंपटीशन का मतलब ये है कि अब कॉम्पिटिशन्स हैं जो हम डायरेक्टली कनेक्ट कर रहे हैं कस्टमर के साथ, तो हमें उनसे पता है कि किस चीज़ को कैसे इंप्रूव करना है, तो हम उसे यूटिलाइज़ अच्छे से कर लेंगे, और अच्छा यूटिलाइज़ करने से क्या होगा, कंपटीशन अच्छा हो जाएगा। क्लियर हो गया ये भी। अब उसके बाद बात करते हैं दोस्तों, आगे आते हैं रिड्यूस कॉस्ट। अब ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो रही है तो ऑटोमेटिकली कॉस्ट भी कम हो जाएगी। फिर हम अगर रिस्क यूनिट्स को देखें, यानी रिस्क जितने भी हैं उसे भी कम कर सकते हैं, जैसे कि रिलेटेड टू हो गए risk, political risk, commercial risk, operational risk, ये सारे रिस्क हम कवर कर सकते हैं आसानी से। इंक्रीज इन फॉरेन ट्रेड, अब अगर हम मैरीन इंश्योरेंस, फायर इंश्योरेंस बढ़ाते जा रहे हैं, यानी मैरीन मतलब समुद्री जहाज़ों वाले, तो अगर हम उन्हें आ, मतलब ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करना बंद कर दें तो ऑटोमेटिकली उनको डिससेटिस्फेक्शन हो जाएगी, वो कभी भी इंटरनेशनल ट्रेड करेंगे नहीं। तो उनको एज अ रिस्क कंपेंसेट करना कि आप करो, आपके जितने भी रिस्क हो जाएगा अगर, तो हम बैठे हैं, हम उसे कंपेंसेट करेंगे, अगर वो सही हुआ तो इससे क्या होगा, वो ऑलरेडी ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेन ट्रेड करेंगे। प्रोडक्शन ज़्यादा बढ़ गई है, बढ़ने वाली है अगर आप इंश्योर इंश्योरेंस इंटरमीडिएट्स को बीच में लेकर आओगे, क्योंकि वो डायरेक्टली आपके काम कर देंगे, डायरेक्टली घर घर जाकर या डायरेक्टली जिनसे भी बात करनी है वो ऑटोमेटिकली इकोनॉमिक ग्रोथ और पॉजिटिव व्यू को देखते हुए प्रोडक्शन को बढ़ा देंगे।
कैपिटल फॉर्मेशन कैसे बढ़ेगी? अगर इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है तो ऑटोमेटिकली जो कैपिटल फॉर्मेशन है वो भी बढ़ जाएगी। फिर आते हैं प्रोटेक्शन अगेंस्ट नेचुरल कैलामाइटिस। अगर आपको कोई नुकसान हो रहा है तो उससे बचाव करने का तरीका भी कौन देता है आपको? इंश्योरेंस इंटरमीडियरीज। तो ये सारे के सारे किसके रोल थे? इंश्योरेंस इंटरमीडियरीज के। तो ये एक क्वेश्चन आपका डन हो गया। अब दोस्तों अगला जो हमारे पास क्वेश्चन है वो है राइट्स ऑफ अ insurance agent. तो राइट्स क्या है Insurance Agent के? बहुत ईजी हैं। सबसे पहले राइट ऑफ रेमुनरेशन, रेमुनरेशन लेने का उसे हक है। दूसरा, अगर उसने कुछ गलत काम किया है या उससे उसके साथ कुछ गलत हुआ है तो उसे कंपेंसेट करना भी एक तरीके से, यानी उसका कंपेंसेशन लेना भी इसके पास एक हक है। लियन मतलब अगर उसे कहीं पे लगता है कि उसे पेमेंट नहीं मिलेगी तो पेमेंट के केस पे वो उसके गुड्स अपने पास रख सकता है। अगर उसे लगता है कहीं पे उसे बचाव की ज़रूरत है तो वो बचाव लेने के लिए, यानी indemnity against liability falls on him. अगर उसे लगता है कहीं पे उसके ऊपर गलत तरीके से लाइबिलिटी दे दी गई है तो उससे बचाव करने, करने का भी हक, यानी लेने का भी हक उसके पास है, राइट है। राइट टू रिटेन मनी, अगर उसके लगता है कि वो क्लेम जो रेमुनरेशन उसे मिलनी थी उसके बिहाफ पर, यानी, यानी जो रेमुनरेशन उसे मिलनी थी अगर उसे अभी तक नहीं मिली तो उसके बिहाफ पर वो ऑलरेडी क्या कर सकता है, कुछ भी चीज़ें उसके पास हैं तो उसे रिटेन कर सकता है, वेदर वो मनी ही क्यों ना हो। तो राइट्स दो तो ये मिलाकर इसके अकेले नहीं आएंगे, इसके साथ आपको क्या करना पड़ेगा, ड्यूटीज़ भी करनी पड़ेंगी। अब राइट्स के साथ साथ ड्यूटीज़ क्या हैं एजेंट की, तो Insurance Agent की ड्यूटीज़ को पढ़ते हुए हम देखते हैं सबसे पहले कि उसे इंस्ट्रक्शन बताना ज़रूरी है, यानी बताना मतलब उसे समझना ज़रूरी है कि क्या-क्या इंस्ट्रक्शन के बिहाफ पर उसे काम करना है, यानी उसे लॉफुल इंस्ट्रक्शन के बिहाफ पर सारा काम करना पड़ेगा। केयर और स्किल के साथ सबसे ट्रीट करना पड़ेगा, सारा काम केयर और स्किल के साथ करना पड़ेगा, जो उसके पास है स्किल उसके बिहाफ पर करे वो, केयर हर चीज़ की करे वो। जो भी सम है उसकी पेमेंट, यानी जो भी उसे लगता है कि ये अब मेरी अमाउंट नहीं है किसी को पे करने वाली है, उसे टाइम टू टाइम पे कर दे, और ड्यूटी बनती है कि उसे पे आसानी से और सही तरीके से करना है। गाइड हर पॉलिसी होल्डर को प्रॉपरली करना है ताकि वो उस चीज़ को समझ सके कि किस पर्पज़ के लिए क्या ज़रूरी है। यानी अगर उसे लगता है कि वो अच्छे से गाइड करने के लायक भी है, वो कर रहा है और उसकी ड्यूटी भी बनती है तो वो करे। उससे क्या होगा, ऑटोमेटिकली जो पॉलिसी होल्डर है और जो इंश्योर्ड है उन दोनों के बीच में रिलेशन अच्छा हो जाएगा और इंश्योर्ड जो है वो सेटिस्फाई भी हो जाएगा। इन्फॉर्मेशन है, information shouldn't be wrong, information short जो है वो सही होनी चाहिए, रॉन्ग नहीं देनी किसी को, कोई फालतू नहीं बोलना, जो सही है वही रखना है। सिन, सिंसियर, सिंसियर बनना है। सिंसियर मीन्स आपने हर कि-, किसी चीज़ को अच्छे तरीके से पॉलिसी होल्डर को बताना है ताकि वो आने वाले समय में अपनी सर्विसेज को अच्छे से इम्प्रूव कर सके। तो ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। अब उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट आता है रिटर्न ऑफ अनड्यू प्रॉफिट। अगर उसे लगता है कहीं पे अनड्यू प्रॉफिट उसके पास है तो वो भी रिटर्न करना ज़रूरी है।
ऑनेस्टी के साथ हर किसी बिजनेस डील को करना ज़रूरी है और कीप इन टच कस्टमर के साथ अपने क्या करो, टच के साथ रहो ताकि उन्हें भी बुरा ना लगे, पॉलिसी होल्डर भी टच में रहे और आपका भी काम चलता रहे। और लास्ट आता है प्रमोट गुडविल। जैसे जैसे आप अगर अपना काम करते जा रहे हो और बिहाफ पर कंपनी के काम करते जा रहे हो, एजेंट जो काम कर रहा है उसकी ड्यूटी बनती है कि वो क्या करे, उस इंश्योरेंस कंपनी के बिहाफ पर ही उस कंपनी का नाम आगे बढ़ाए, गुडविल बढ़ाए, ताकि वो कंपनी और चले और उसे भी बेनिफिट होता रहे। तो इसके साथ साथ दोस्तों अब ज़्यादा तो नहीं कहेंगे, कोड ऑफ कंडक्ट भी इसी के साथ रिलेट करते हैं। आप ज़रा इसे ध्यान से समझना, देखना, तो वही चीज़ें निकल के आएंगी कि मिसगाइड नहीं करना, ऑल ऑप्शंस के बारे में बताना है, इन्फॉर्मेशन के बारे में बताना है, एडवाइजेज जो अगर लगता है उसे नॉमिनी नहीं अच्छे से आता समझना तो उसे बताना है कैसे समझना है, उसे एडवाइस देनी है, कोई रॉन्ग इन्फॉर्मेशन नहीं देनी, ऑनेस्टली हर चीज़ को डिस्क्लोज करना है, मस्ट सिंसियर बनना है, हर अवेलेबल ऑप्शन को उसे बताना है और कहीं पे नोटिस देने की ज़रूरत है तो उसे अच्छे टाइम पे और सही टाइम पे नोटिस प्रोवाइड करना है। तो मेरे ख्याल से दोस्तों ये भी आपके लिए बहुत ईजी था क्वेश्चन, कोई मुश्किल नहीं है, राइट्स ड्यूटीज़ कर लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बढ़ते हैं हम आगे। अब आगे आ गया लास्ट हमारा टॉपिक जो इसके अंदर है, procedure to become an agent. अगर आपने Insurance Agent बनना है, यहाँ पे आप Insurance Agent भी लिख सकते हो, तो Insurance Agent बनना है तो प्रोसीजर क्या चाहिए, क्वालिफिकेशन चाहिए, 18 साल का होना चाहिए, साउंड माइंडेड होना चाहिए, must pass twelve class, twelve class pass की जानी चाहिए, यानी उसका सर्टिफिकेट चाहिए, और कोई भी डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होनी चाहिए लॉ के द्वारा। तो बहुत सारी कंडीशंस हैं, ध्यान से समझना है इसे। क्वालिफिकेशन हो गई। अब उसके बाद उसने एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, जिसके दो फॉर्म्स बना दिए गए, एक इंडिविजुअल के लिए एक अलग होता है जो इस कैटेगरी में नहीं आता। फिर अटैचमेंट करनी है डॉक्यूमेंट्स की, जो हमने पहले पढ़ लिए हैं फर्स्ट पार्ट के अंदर। एज प्रूफ हो गया, मिनिमम एजुकेशन रिक्वायरमेंट चाहिए, चलान कॉपी चाहिए, अगर fees is licence deposit with bank, अगर कहीं पे फीस लाइसेंस आपने डिपॉजिट किया है बैंक के साथ तो उसमें चलान कॉपी भी आपको देनी पड़ेगी। फिर ट्रेनिंग आपने लेनी है और ट्रेनिंग में ध्यान रखना है कि हर एक एप्लीकेंट को ट्रेनिंग के लिए जाना पड़ेगा 50 आवर्स के लिए। और if want composite insurance agent, अगर आप चाहते हो कंपोजिट Insurance Agent बनना तो 75 आवर्स की ट्रेनिंग आपको लेनी पड़ेगी। तो नॉर्मली 50 आवर्स है, कंपोजिट Insurance Agent के लिए 75 आवर्स। पहले I R D A insurance regulation development act ने नहीं कहा था इस चीज़ को पूरा करने के लिए, लेकिन अब उन्होंने कह दिया कि आफ्टर लाइसेंस भी आपको ये चीज़ करनी पड़ेगी, ये कंपल्जन है। टेस्ट, टेस्ट क्या है, after training he has to appear for the written test. अगर ट्रेनिंग कर ली है उसके बाद उसे टेस्ट ले, देना पड़ेगा, रिटन टेस्ट देना पड़ेगा ताकि वो उसे क्वालिफाई कर सके, और क्वालिफाई करना भी बहुत ज़रूरी है। और जब उसने क्वालिफाई कर लिया उसके बिहाफ पर उसे क्या मिला जाएगा, that is licence of issuance, मतलब इश्यूएंस का लाइसेंस मिल जाएगा ताकि वो Insurance Agent अब बन सके और उसका नाम भी Insurance Agent बन जाएगा अब, यानी वो सारा काम करने के बाद Insurance Agent बन जाएगा और उसे रेमुनरेशन के कुछ बेनिफिट मिलेंगे। और वो रेमुनरेशन किसके बेस पर हो जाएगी, फिक्स मंथली सैलरी।
कमीशन रिलेटेड टू बिजनेस होगा और जो पार्ट फिक्स्ड या पार्ट कमीशन, यानी ये दोनों चीज़ें, ये दोनों चीज़ें होने वाली हैं, इसका आपने ध्यान रखना है, ठीक है जी। अब उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों, देखिए commission must be specified, commission specified होनी चाहिए। फिर in India there is a no provision, but India में इसका कोई प्रोविज़न नहीं है, लेकिन अगर आप हाईएस्ट परफॉर्मेंस अच्छे से अचीव कर लोगे तो बोनस कमीशन मिल जाएगा। अब उसके बाद अगर लाइसेंस मिला है तो उसकी ड्यूरेशन क्या है, वैलिड चलेगा ये तीन ईयर्स के लिए। रीन्यू कराने पड़ेंगे आपको टू फिफ्टी रुपीज़ अलोंग एप्लीकेशन के साथ डिपॉजिट करवाने के बाद, यानी एप्लीकेशन भी देनी है, टू फिफ्टी रुपीज़ आफ्टर और देने हैं, फिर आप रीन्यू करा सकते हो within thirty days before licence, यानी लाइसेंस के ख़त्म होने के थर्टी डेज पहले आपको ये काम करना है। इन केस अगर आप लेट हो जाते हो तो एडिशनल फीस हंड्रेड लगेगी, और अगर एप्लीकेशन मेड करने के बाद आपने ये काम किया तो आपको thousand rupees as a payable liability लगेगी। और ये कंपल्जन है कि आपको ट्वेंटी फाइव आवर्स की ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी वही एजेंट के साथ, और फिफ्टी आवर्स की कॉम्पोजिट के लिए लेनी पड़ेगी। पहले इसमें फिफ्टी था और इसमें सेवेंटी फाइव, अब ट्वेंटी फाइव आवर्स इसमें है और फिफ्टी आवर्स इसमें है। और लाइसेंस कैंसल्ड हो जाएगा अगर आपने ये चीज़ें नहीं मानी तो। और अगर आपने खुद कैंसिल करना है, या फिर आप कह सकते हो कि कैंसिल कब हो जाएगा, जब आप माइनर हो, जब आप अनसाउंड माइंड के हो, और जब आपके केस चल पड़ा है क्रिमिनल बिहाफ का, तो तब आपके ऊपर आपका जो लाइसेंस बना हुआ है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। तो दोस्तों मेरे ख्याल से ये तीन क्वेश्चंस जो मैंने अब आज को कराए हैं, Role of intermediary, राइट्स और प्रोसीजर, आई होप आपको ये भी समझ आ गया होगा। पार्ट टू में आज इतना ही है दोस्तों, जल्दी आने वाली है पार्ट थ्री की भी वीडियो आपके पास। तो आज के लिए इतना ही है। वीडियो अच्छी लगी है तो समझ आ गई है तो Like share एंड subscribe कर देना। कहीं पे प्रॉब्लम है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो। आज के लिए इतना ही है। Thank you very much.